एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। Anirudh और झनक की शादी के बारे में Chotan को पता चल जाती है। हालांकि ये पोस्ट का सीन होता है जो आने वाले एपिसोड में क्या स्टोरी लाइन कैसे डाइवर्ट होती है, और हाँ इससे कहीं ज़्यादा तमाशा क्रिएट होने वाली है। जस्ट समझो कि सिर्फ कल्चरल इवेंट में, क्योंकि वेल जब ये आया होता है घर पे तो ये पहले तो एग्रीमेंट साइन कराना चाहता है, लेकिन जब वहाँ पे वो हप्पू की बातें सुनता है ना तो सच में वो थोड़े वक्त के लिए इधर उधर निकल जाता है। प्रेम मोहब्बत की बातें कि शायद झनक से तुम प्यार करने लगे हो। हालांकि बाद में जाकर के वो पेपर पे साइन कर देती है, लेकिन जैसे निकलने वाली होती है तब तक वेल इसकी चाची आती है। अब सच्चाई उसको पता ना चल पाए तो जिस कारण झनक ये बोल देती है कि दरअसल उस कल्चरल इवेंट में हप्पू भी भाग लेने वाली है और ये उसकी देखरेख करने वाली है। इतनी सारी चीज़ें बोल करके समझो तो इसको परमिशन तो कैसे मिल जाता है घर से, लेकिन ये सारी चीज़ों को कैसे जा करके वो अर्शी को बता देती है, क्योंकि अर्शी भी आई होती है इस घर पे। अब दिक्कत ये होती है ना, बताती तो पहले वो हप्पू का है कि हप्पू शायद उसमें पार्टिसिपेट करने वाली है, लेकिन न्यू फेस भी अगर कोई है कि जो आने वाला है जो इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है, कोई बाहर का बंदा, तो उसमें झनक का नाम हो सकता है। इस चीज़ का डर उससे होता है और ये अर्शी को बताती है। अर्शी को तो पहले लगता है कि नहीं यार अगर वो होगी तो मैं बिल्कुल डांस नहीं करने वाली, और ये इसका मोटिव होता है कि नहीं झनक को मैं बढ़ता हुआ नहीं देख सकती, वो एक गांव की लड़की भला मेरी बराबरी कैसे कर सकती है। अब ऐसे बोल बोल करके वो सोचने लगती है। यहाँ Anirudh पूरी फैसला कर लेता है कि मैं कैसे भी करके झनक को परमिशन दिलवाऊंगा, और ये घर वालों के सामने भी वो सब बातों को बोल देता है कि अप्पुदी का मन था उसमें पार्टिसिपेट करने का, जिस कारण मैं उनका साथ दे रहा हूँ और मैं उनका सपोर्ट कर रहा हूँ। आखिर किसी को घर में अतराज तो नहीं है ना। और झनक उसकी मदद करने के लिए चलेगी वहां पे, सभी को बता देता है। और एपिसोड के प्लॉट्स तो इतना ही होते हैं जो हमें लगते हैं बहुत थोड़े से, लेकिन सारा मजा तो इसका पोस्ट क्रेडिट सीन में होता है ना। बात ऐसी है कि अब Anirudh के सामने दो चैलेंज होती है। पहले तो झनक को लेकर के कैसे भी चले जाना है कल्चरल इवेंट में, लेकिन ये खुद नहीं चाहता, बल्कि ये Chotan को जाकर के सारी बातों बताता है, शादी से लेकर के कि हमारी शादी हो ही नहीं थी, बल्कि बंदूक रख करके कनपट्टी पे शादी करवा दी गई। वो शादी नकली थी कुछ वक्त के लिए ही, अब ना चाहते हुए मुझे अभी तक निभाना पड़ रहा है। आप समझ रहे हैं ना मेरी बात को। Chotan बोलता है कि ठीक है मैं तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ, प्लीज इस बात के बारे में किसी को पता ना चलना पाए। लेकिन धीरे धीरे सभी घर वालों को इसकी खबर लग जाती है और वो लोग फैसला करते हैं उस कल्चरल इवेंट में पहुंचने की। सबका रिहर्सल भी शुरू हो चुका होता है और गुरुजी जब झनक को यहाँ पर देखते हैं ना तो उनकी सांसें टंग जाती है कि अरे मेरी मस्ती के दिनों की याद आ गई, मतलब कि यह तो वही है ना जिसकी मतलब बेटी उसकी देख करके उसको लगता है कि यार अगर ये मेरे साथ में यहाँ पे रही तो सच्चाई आज नहीं तो कल सामने आने वाली है। और इसका पूरा का पूरा फायदा Anirudh उठाता है। Anirudh के पास में तो ऑलरेडी लेटर होता है और वो लेटर संभाल कर रखा हुआ होता है कि जब चाहे वो मैच करवा सकता है और गुरुजी को गलत साबित कर सकता है कि गुरुजी आप ही हैं झनक के पिताश्री, और वो इस चीज़ के बारे में जानता है तो वो उनकी और नज़दीक जाने की कोशिश करता है, उनकी पर्सनल चीज़ों को जानने लगता है। बाद में पता चलता है कि झनक की बहन भी है, भाई भी है, उसका एक फैमिली है, मतलब उसके डैड के सेकंड वाइफ जो है उनसे। तो अब ये झनक को कैसे भी समझो तो उनके घर ले जाना चाहता है एक बार, अब लंच के लिए कुछ और चीज़ के लिए। तो ये उनके साथ में अच्छे रिश्ते स्थापित करता है और समझो कि अपने मेल मिलाप बहुत अच्छे से रखता है, रिश्तों की तरह से कद्र करने के ऐसे दिखावा उनके सामने करता है और वो झनक का एक अनजान के रूप में उनसे इंट्रोड्यूस करवाता है। हालांकि ये इसका एंड प्रोमो होता है, तो सच में इतने तो काफ़ी सारी चीज़ें एक्सप्लेन की जाती हैं। अब सोचना ये है कि एपिसोड में क्या बवाल होगा, उसमें क्या कौन से तमाशे क्रिएट होने वाले हैं। खैर जो भी चीज़ें होगी ना सच में वो भी मज़ेदार होगी।